औरों का गम देखा तो मैं अपना गम भूल गया, दूसरों के गमों को गोद लेने वाला, किसी के मुस्कुराहटों के लिए अपना सब कुछ निसार करने वाला, अपने लिए नहीं बल्कि दूसरों की खुशी के लिए जोखिम उठाने वाला, ऐसे शख्स को, ऐसे समाज सेवी को पूरे देश ने तब जाना जब दिल्ली में आयोजित न्यू इंडिया कॉन्क्लेव में भारत के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के मौजूदगी में महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस ने बक्सर के लाल आकाश सिंह उर्फ रामजी सिंह को सम्मानित किया और उन्होंने कहा कि हमें ऐसे युवाओं पर नाज है जो बदलते भारत की नई तस्वीर गढ़ रहे हैं।
सबसे पहले मैं मंच पर बुलाना चाहूंगा आकाश कुमार सिंह को, दिल जोड़े देश जोड़े कैंपेन से, जो बिहार से है। क्या आप यहां पे हैं साहब? टेंजिंग साहब, ओह there is Tenzing साहब, आइए प्लीज जल्दी।
नई दिल्ली में सम्मान पाकर जब आकाश कुमार सिंह उर्फ रामजी सिंह अपने गृह जिला बक्सर लौटे तो उन्हें आभास ना था कि उनका यह सम्मान पूरे जिले और सूबे के लिए एक गौरवशाली उपलब्धि बन चुकी थी। आज रामजी सिंह हर युवा के प्रेरणा स्रोत बनकर उनके दिलों में बस गए हैं। बक्सरवासी आज अपने हीरो को भरपूर सम्मान देकर अपनी खुशी का इजहार भी कर रहे हैं।
दिल्ली के विज्ञान भवन में और जो महाराष्ट्र के सी एम देवेंद्र फडणवीस ने जो है सम्मानित किया, ये बक्सर के लिए गौरव की बात है। आप लोग तालियों से एक बार फिर अपने शहर के युवा जो कोचिंग के टॉप मोस्ट बच्चे हैं वो सम्मानित करेंगे हमारे इस जो है युवा नेता रामजी सिंह को।
बक्सर के इस लाल एवं सामाजिक कार्यकर्ता रामजी सिंह के सम्मान से सिर्फ बक्सर ही नहीं पूरे पूरे बिहार राज्य का नाम देश में रोशन हुआ है।
युवा प्रेरणा स्रोत रामजी सिंह, जिनके सामाजिक कार्यों की अगर बात करें तो सुनकर आप दंग रह जाएंगे। चाहे किसी गरीब बेटी की शादी हो या फिर कोई असहाय और निर्धन जिसके पास इलाज के लिए पैसे ना हो, ऐसे लोगों के लिए रामजी सिंह किसी देवता से कम बिल्कुल भी नहीं। रामजी सिंह छात्र नेता के रूप में युवाओं के हक के लिए भी लड़ते हैं, विकलांगों के अधिकारों और उनके सुविधाओं की लड़ाई भी लड़ते हैं। गरीब मजदूर की ताकत बनकर प्रशासन और सरकार के सामने निडर होकर उनके समस्याओं को भी रखते हैं। प्रेरणा स्रोत रामजी सिंह अपने संघर्षों की लड़ाई में ना सिर्फ अपना रक्त बहाते हैं बल्कि बक्सर में रक्तदान के लिए मुहिम भी चलाते हैं। इनके रक्तदान की टीम में बहुत सारे लोग हैं जो जरूरत पड़ने पर अस्पतालों में जाकर मरीजों को रक्त देते हैं। रामजी सिंह द्वारा बक्सर में चलाए जा रहे रक्तदान मुहिम में अब तक सैकड़ों लोगों की जान बचाई है। आइए मिलते हैं और सुनते हैं बक्सर के युवा नेता और सामाजिक कार्यकर्ता रामजी सिंह को।
सामाजिक क्षेत्र में बेहतर प्रदर्शन, बेहतर कार्य करने के लिए चयन हुआ था। और Y four D youth for development एक फाउंडेशन है, एन जी ओ, उसने पूरे भारत में एक अभियान चलाया कि सामाजिक क्षेत्र में कई कैटेगरी, पांच कैटेगरी बांट के, तो उसमें प्रेरणा स्रोत युवा जो कैटेगरी है उसमें मेरा चयन हुआ था। और बक्सर के ही रहने वाले एक बाहर रहते हैं, मैं उनको जानता नहीं था, सॉफ्टवेयर इंजीनियर है, रामदेव उनका नाम है। उन उन्होंने ही सोशल मीडिया से मेरे कामों को देखकर कई बार आग्रह किया कि रजिस्ट्रेशन कराइए और आप लोग इतना अच्छा काम करते हैं और वोट आपको मिलेगा। और उस आधार पे पूरे भारत में वोटिंग कराई गई और पूरे बिहार में सबसे ज़्यादा वोट छः हज़ार पार करने वाला मुझे सबसे ज़्यादा वोट मिला। और सबसे महत्वपूर्ण दो तीन जो वर्क हैं वो मैं बता रहा हूँ। तो हम लोग रक्तदान के माध्यम से वैसे मरीजों को ब्लड देते हैं, जिस जिसके घर में कोई रक्तदान करने वाला नहीं है, खून देने वाला नहीं है, और या किसी की इमरजेंसी माने किसी का एक्सीडेंट हो जाता है, तत्काल ब्लड की जरूरत पड़े, या कभी किसी बहन की डिलीवरी हो और उसके घर में कोई है नहीं, इस प्रकार के मरीजों को हम लोग निःशुल्क और तत्काल रात को बारह बजे, आज स्थिति है कि हम लोग तो बिहार में हैं, लेकिन गाजीपुर, उत्तर प्रदेश, बलिया से भी ब्लड लेने हम लोग के पास, संस्था के पास आते हैं लोग। इस साल अभी चौदह जून को विश्व रक्तदाता दिवस के दिन माननीय जिला अधिकारी महोदय ने सम्मानित भी किया था बक्सर में सबसे ज्यादा रक्तदान शिविर लगाने के लिए। हम लोग जिनकी जिस बहन की शादी की उम्र हो गई है और आर्थिक स्थिति बहुत कमजोर है, शादी करने लायक उनके घर में स्थिति नहीं है, तो हम लोग टोटल शादी का खर्च अपने द्वारा सामाजिक सहयोग से हम लोग करते हैं। और इधर तीन चार तीन महीने में आप देखिए तो कम से कम ऐसे छः सात बहनों की शादी में हम लोग भूमिका निभा चुके हैं, जिसमें शादी में टोटल और केवल शादी ही नहीं बल्कि खाने पीने और उसमें हम लोग जिस प्रकार के साधारण घरों में हम लोग जैसे घरों में जिस जैसे शादी होती है, अपनी बहन की शादी भी हम लोग वैसे ही कराते हैं। उसमें भी हम लोग कार्यक्रम कराते हैं गाने का और जयमाले वगैरह, बहुत अच्छे तरह से हम लोग शादी करते हैं। इसमें समाज का बहुत सहयोग मिलता है, चाहे वो जितने गायक हैं वो फ्री में आते हैं। अगर भोजन अगर दो सौ पाँच सौ लोगों को बनाना होता है, सारे सब्जी वाले भोजन हम लोग को उपलब्ध करा देते हैं। ऐसे सामाजिक सहयोग से बहुत हम लोग को हम लोग पहले तो जाके उनके गांव उनके घर पे पहले देखते हैं उनकी स्थिति क्या है, और सही में अगर उनकी स्थिति वैसी होती है तो हम लोग उसका उसकी शादी का अपना रूपरेखा तैयार करते हैं और सामान का लिस्ट वगैरह बनाते हैं, क्या क्या सामान देना है। और हर एक बहन की विदाई में हम लोग भरपूर सामान भी देते हैं, साड़ी, सूट, सोने के लिए बर्तन, टोटल सामान देते हैं। और इसमें सबसे एक जरूरी ये मैं बता दूं कि इसमें हम लोग आर्थिक सहयोग नहीं लेते हैं किसी से। जितने डॉक्टर्स हैं सब लोग मदद करते हैं, जितने बक्सर के बड़े बिजनेसमैन हैं सब लोग मदद करते हैं, जितने बड़े कोचिंग के लोग हैं, गुरुजी, सामाजिक सहयोग, जितने राजनीतिक संगठन के लोग हैं, विभिन्न विचारधाराओं के राजनीतिक पार्टी के लोग, सब लोग सहयोग करता है। लेकिन हम लोग आर्थिक सहयोग नहीं लेते हैं, बल्कि आर्थिक की जगह पे हम लोग किसी की जिम्मा लगा दिए, किसी डॉक्टर की जिम्मा लगा दिए कि आप टेंट का खर्चा दे दीजिए, किसी की जिम्मा लगा दिए कि आप हलवाई का खर्चा दे दिए, कोई बाजा का खर्चा दे दिया, कोई कोई हम लोग पैसा हाथ में नगद ना लेके सामान का लिस्ट हम लोग उनको दे देते हैं, वो सामान पहुंचा देते हैं। जैसे और बहुत ऐसा भी सहयोग मिलता है, जैसे सब्जी मंडी, जितने सब्जी विक्रेता है फ्री में वो लोग सब्जी दे देते हैं, तो ये बहुत बड़ा सहयोग हम लोग को मिलता है और इससे हम लोग का हौसला भी बढ़ता है। और एक और जो काम होता है वो बड़े स्तर पे, वो गरीब मरीजों का इलाज, दो जैसे मानिए सरकारी हॉस्पिटल यहाँ पे है और वहाँ पे आए दिन केवल गरीब मरीज है सरकारी हॉस्पिटल में जाते हैं और वहाँ पे दवा बिल्कुल नहीं है। कई बार ऐसे मरीज आ जाते हैं जिनके घर वाले कोई रहते नहीं या उनकी आर्थिक स्थिति इतनी बदतर है कि वो दवा खरीद नहीं सकते, तो वहां से अगल बगल के लोग हमको फोन कर देते हैं, वहाँ कर्मचारी हम लोग को फोन करते कर देते हैं, वहाँ के मरीज भी फोन कर देते हैं, और हम लोग जाके और जो दवा डॉक्टर लिखता है हम लोग सामाजिक सहयोग से वो दवा पहुंचाते हैं, उसका इलाज कराते हैं। उनको ज्यादातर जान बचाने में कामयाब भी होते, कई बार असफल भी हुए हैं कि बचाने का प्रयास किए लेकिन समय से हम लोग पूर्ति नहीं कर पाए तो असफल भी हो जाते हैं।
रामजी सिंह उर्फ आकाश कुमार सिंह, निकनेम रामजी सिंह है और इस कलयुग का राम है ये। इतने कम उम्र में इसकी ये जो कार्य करता है गरीबों के प्रति, शादी ब्याह से लेके दवा दारू या सामाजिक किसी भी कार्य में सबसे आगे बढ़ के कार्य करता है और ईश्वर इसको बहुत आगे ले जाएगा, इस बहुत ही ऊपर जाना चाहिए इसको। ये जो अभी इनको मिला है युवा प्रेरणा स्रोत का, ये ये बहुत कम है, बहुत ही कम है। इस, ये बहुत ऊंची चीज है और जितना ही मेहनत करता है और अन्य लोगों को इसको इससे जोड़ के ये अपनी योजनाओं में लाता है, युवाओं को बहुत ही आगे की तरफ ले जाता है। आज के युवा जो दिग्भ्रमित होकर गलत राह पे जा रहे हैं, सारे लोगों को रा, सही राह दिखा के और नेक कामों में लगाने के लिए रामजी सिंह बहुत ही ऊंची ये करता है मेहनत।
मैं जितेंद्र ठाकुर जिला बक्सर से दिव्यांग संघ के जिला अध्यक्ष की तरफ से जिला अध्यक्ष हैं और मैं एक सामाजिक कार्यकर्ता भी हूं। यहाँ तक कि जैसे रामजी भाई जो हैं हम लोगों के लिए, गरीबों गुजरों के लिए बहुत माने समाज में रह करके बहुत विकास की कार्य करते हैं। जहां भी हमें दर्द होती है तो मैं इनसे कहता हूं और दर्द वास्तव में ये ले लेते हैं। यहाँ तक खून चढ़ाना, खून देना और दवा हुआ ट्रीटमेंट, कोई भूखा अगर रोड पर गिरा हुआ हो तो उसके लिए माने इन्होंने जितने भी राम जी हमको बड़ाई करे, बड़ाई की बात नहीं है, अब सब देखने की बात है। हम लोग इनके व्यवहार से, विचार से बहुत संतुष्ट हैं और हर जगह पर कदम से कदम मिलाकर चलने का रामजी भाई प्रयत्न किए हैं और वैसी स्थिति हम लोगों को देखने को मिलती है।
तो जितना मसाला है उस शादी में खर्च होने वाला जो भोजन बनता है उसमें जितना मसाला पापड़ ही हर एक शादी में टोटल मसाला और पापड़ ही फ्री में देते हैं। और जब तक महीना में अगर तीन शादी भी हम लोग किए तो टोटल तीनों शादी का मसाला ये अपने सौजन्य से हमें देते हैं, शुरू से देते आए हैं। और इन्होंने वादा किया है कि आगे भी हम लोग जितनी शादियां कराएंगे फ्री में ये मसाला पापड़ वगैरह की व्यवस्था कराएंगे। ऐसा सहयोग इनसे प्राप्त होता है। और
राम जी सामाजिक कार्यकर्ता हैं और समाज के प्रति इनका बहुत ही अच्छा श्रेय रहा है। समाज भी इनको ढूंढता है और किसी भी तरह का गरीब लड़का लड़की, विकलांग, असहाय तरह के जो लड़के लड़कियां हैं, उनका आर्थिक मदद, उनको उनको गांव गांव में पता, अगर उनको जानकारी मिल जाता है कि फलाना गांव में ऐसा किस्म की लड़की है जिसका कोई मदद करने वाला नहीं है, ये तत्काल उस गांव में जाते हैं और गांव के प्रतिनिधि या गांव वाले से पता कर कर उनसे मुलाकात करते हैं और उनका जिस तरह का भी सहयोग होता है, सामाजिक सहयोग, शादी विवाह, इलाज वगैरह जो भी करना होता है, इसके लिए राम जी तत्पर रहते हैं।
जब भी हम लोग का भी काम पड़ता है, ये मंडी में अतिक्रमण अतिक्रमण ये भी किसी प्रकार की भी हम लोग की समस्या आती रहती है, एक हम लोग फोन करते हैं, एक बोली पर बेचारे हम लोग के सब्जी मंडी में तुरंत आ जाते हैं। अभी हाल ही की बात है, दो तीन दिन पहले हम लोग के नगर परिषद से आया था कि यहाँ से दुकान हटाने के लिए, तब वो रामजी भैया तो थे नहीं, वो तो दिल्ली चले गए थे। तो हम लोग फोन किए कि रामजी भैया ऐसा ऐसा बात है, साहब तो कह रहे हैं कि अभी तो तत्काल तुरंत दुकान हटाने के लिए। तो दुकान तो रामजी भैया बोले कि ऐसा बात है, तुम लोग दुकान हटाना मत, ऐसे साहब कह रहे हैं दुकान हटाने के लिए, तो तुम लोग दुकान उकान सब उठा दो, उठा कर भीतर मत जाना, अभी बाहर ही रहना, दुकान उकान सब उठा कर मतलब हट जाना, हम आएंगे इसका संविधान निकाल देंगे कि साहब से क्या बात करना है, कैसे क्या करना है। तो हम लोग रामजी भैया के बात को अमल रहे। तो उसके बाद साहब से वो रामजी भैया बात की है तो बोल दिया कि अभी हम जब तक आएंगे नहीं उस दुकानदारों लोगों को परेशान परेशान मत कीजिए। तो जो है कि नहीं साहबों भी नहीं बोले हम लोगों को। अब रामजी भैया के तो कॉल से तो हम लोग सब भी खुश रहते हैं, इसलिए कि इतने एनी टाइम हम लोग पर ध्यान देते रहते हैं। कभी भी सुबह हो को चाहे शाम हो को एकदम फोन करने पर तो तुरंत चले आते हैं।
महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री के द्वारा हाथों जो सम्मान मिला है उसे हम बक्सरवासी बहुत बड़ा सम्मान मान रहे हैं। और रामजी सिंह का ऐसा का, काम काज है जो कि हम लोग दिव्यांग बंधु को बैसाखी के, के सहारा काम करते हैं, बैसाखी बन जाते हैं और बड़ी बड़ी दो तीन चार पाँच सौ शादियां कराते हैं। बक्सरवासी, बक्सर जिले में गरीब लोग हैं जो इलाज के लिए तड़प रहे हैं, दवा के लिए मर रहे हैं, उनको अपने द्वारा हम लोग बताते हैं तो इन्होंने तुरंत रात हो या दिन हो एक करके तुरंत हाथों हाथ पहुंचते हैं, वहां जाके उनको इलाज की व्यवस्था कराते हैं। यहाँ तक कि चंदा लेके दो लाख तीन लाख पैंसठ हजार रुपया तक इलाज के लिए दिल्ली भेजा गया। और रामजी बाबू एकदम बिल्कुल दाएं तरफ दाहिने तरफ नहीं देखते हैं, बाएं तरफ के लोगों को देख के रोड पे या गली में या घर में चलते हैं कि दाएं तरफ स्पीड वाली गाड़ी जाती है और बाएं तरफ गरीब लोग, कमजोर लोग जाते हैं, उनको देखकर ये कार्य करते हैं।